Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं बात कर रही हूँ पूरे lucent gk का निचोड़। यह जो है आपका यहाँ पे पार्ट वन होगा, इसके आगे के पार्ट आपको इसी तरीके से मिलती रहेगी। डेली शाम में इसी वक्त आपको यहाँ पे वीडियो मिलेगी। ये टोटल जो है टेन थाउजेंड यानी दस हज़ार क्वेश्चंस का संग्रह होगा। यहाँ के बाद शायद ही आपके gk के कोई भी क्वेश्चन छूटने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए अगर आपका एग्जाम आने वाले टाइम में है तो, because ज़्यादा जो होते हैं अधिकतर क्वेश्चन जो होते हैं लूसेंट जैसे बुक से ही होते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए। और आपको यहाँ पे करना क्या है कि सभी सवालों के जवाब देने के लिए आपको मिलेगा वक्त, आपको उतने वक्त में इसके जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करने होंगे। अगर आपको थोड़ा सा भी और वक्त चाहिए तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं उन सारे क्वेश्चंस को। सबसे पहला जो आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, दास्ताने अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया था? चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से जल्दी आंसर्स को यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। I hope आपने आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया होगा। तो इसका जो चित्रांकन किया गया अब्दुल समद के द्वारा किया गया, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए पे चला गया। अगेन जो आपका क्वेश्चन है, दिलबर्जिया जाति निम्नलिखित में से किस एक से संबंधित है? तो डेलबर्जिया जाति belongs to शीशम, ऑप्शन नंबर डी। वर्ष भर बोई जाने वाली फसल है उड़द, गेहूं, राई, मक्का। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मक्का। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? रेनिन, टाइलिन, टेनिन या resin? Correct answer is option number B ptyalin. Ganga के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? भावर, बांगर, खादर या तराई? तो यहाँ पे आपका करेक्ट होगा बांगर, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। क्रिकेट के खेल में पॉम्पिंग क्रीज की माप होती है, इसमें जो पॉपिंग क्रीज होती है उसकी माप होती है चार फुट, ऑप्शन नंबर बी। कौन सी झील स्वेज नगर जलमार्ग के मार्ग पर नहीं पड़ती है? उसके बाद अगर मैं आपको फिर से बोल रही हूँ, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करो ताकि हमें समझ में आ सके कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। जितने लोग यहाँ पे देख रहे हो अगर पसंद आ रही है तो लाइक करो या फिर डिसलाइक करो, मतलब कोई ना कोई रिएक्शन आपको यहाँ पे दे के ही जाना है। तो अगर हम बात करते हैं स्वेज नहर जलमार्ग के मार्ग में कौन सी नदी नहीं पड़ती है, तो correct answer option number A Gatun झील। वनस्पति शास्त्र के जनक कौन है? Theophrastus, Linnaeus, Treviranus, Pliny the Elder. Correct answer is Theophrastus, option number A.
जिस विदेशी मुद्रा में शीघ्र देशांतरण की प्रवृत्ति हो उसे हम क्या कहते हैं? वैसा विदेशी मुद्रा जिसमें बहुत ही जल्दी देशांतरण की प्रवृत्ति हो गर्म मुद्रा कहलाती है, ऑप्शन नंबर डी। मसालों का बागान कहा जाने वाला राज्य है आपका यहाँ पे केरल, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? तो अछूत की जो अवधारणा हुई वह धर्मशास्त्र के काल में उदित हुई, ऑप्शन नंबर डी के साथ। धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? हमने देखा कि अछूत की अवधारणा हमें धर्मशास्त्र के काल में मिली, तो धर्मशास्त्र में जो भू राजस्व की दर थी वह क्या थी? तो that is one by six, option number C. हरित ग्रंथियां किससे संबंधित है? आपका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, उत्सर्जन से। बायां महाधमनी चाप किन में दिखाई देता है? स्तनपायी में आपको बायां महाधमनी चाप दिखाई देगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। बुद्ध की सॉरी युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से कौन सक्षम होता है? कौन फैसला करता है कि युद्ध की घोषणा या फिर शांति का? तो करेक्ट आंसर is राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला गया। तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान किबुल लामजाओ कहाँ पर है? तो करेक्ट आंसर है आपका मणिपुर में है एक राष्ट्रीय उद्यान किबुल लामजाओ। ईमेल का विस्तृत रूप, आप सभी लोग यहाँ पे ईमेल का यूज करते हो, तो ईमेल का जो विस्तृत रूप है उसे हम क्या बोलते हैं? तो correct answer is electronic mail, option number B. एक निबल कितने बीटों के बराबर होता है? तो चार, ऑप्शन नंबर सी। क्षुद्र ग्रह जिन ग्रहों के बीच पाए जाते हैं वे कौन से ग्रह होते हैं? कौन से ग्रहों के बीच क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं? करेक्ट आंसर इज मंगल और बृहस्पति, ऑप्शन नंबर सी। स्थल मंडल का तात्पर्य किससे है? करेक्ट आंसर है पृथ्वी की बाह्य पपड़ी, ऑप्शन नंबर डी। अगेन है हमारा यहाँ पे नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो नागरिकता के लिए जो शर्त निर्धारित करता है उसके लिए सक्षम होता है संसद, ऑप्शन नंबर सी। सर्वप्रथम खोजा गया क्षुद्र ग्रह कौन सा है? क्षुद्र ग्रह के बारे में हमने ऊपर देखा कि मंगल और बृहस्पति के बीच में पाई जाती है, तो सबसे पहले कौन से क्षुद्र ग्रह की खोज की गई थी? Ceres, option number A. Stethoscope ध्वनि के किस सिद्धांत पर कार्य करता है?
Your correct answer is option number A, परावर्तन के सिद्धांत पर। डेटा शब्द किसका बहुवचन है? आपको ये क्वेश्चन अक्सर इंग्लिश में भी परेशान करता है, एरर में डेटा और डेटम। तो आपको ध्यान में रखना है डेटा जो है बहुवचन होता है एंड इसके जो सिंगल होते हैं वो होते हैं डेटम, यानी ऑप्शन नंबर डी तो आपको एग्जाम में दिया रहेगा डेटम, तो आपको समझना है दिस इज सिंगुलर, अगर डेटा दे दिया तो दिस इज प्लूरल। निम्नलिखित में से कौन सी धातु नाइट्रोजन में जलती है? Correct answer is magnesium, option number C. आवर्त सारणी के दूसरे आवर्त में तत्वों की संख्या कितनी होती है? तो आप सभी को पता होगा दो, आठ, अठारह, बत्तीस तरीके से कार्य जो इसका चलता है। तो इसके जो दूसरे आवर्त में तत्वों की संख्या होती है आठ होती है, ऑप्शन नंबर बी। इन जानवरों में से किसके जबड़े नहीं होते हैं? किस जा, का, किस जानवर के जबड़े नहीं होते हैं? तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ट्राइगोन के जबड़े होते हैं, मिक्साइन के नहीं होते हैं, अस्फिरना के भी होते हैं और शार्क के भी होते हैं। तो करेक्ट आंसर इज मिक्साइन हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी के साथ आपका यहाँ पे चला जाएगा। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो सबसे ज्यादा जो भाग होता है वो छोटी आंत संपन्न करता है, small intestine, option number C. Ujjain का प्राचीन नाम क्या था? इसके अलावा मैं आपको फिर से बोल रही हूँ कि यहाँ पे अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए करो, बिकॉज यहाँ पे जो है आपका दस हज़ार GK Question का सेट है, तो उन्हें भी ये सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाए। जो भी आपके फ्रेंड्स या रिलेटिव्स कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन्हें social media account, Facebook, WhatsApp, Telegram group पे, ताकि उन सारों को यहाँ पे हेल्प मिल सके। तो अगर हम बात कर रहे थे उज्जैन के प्राचीन नाम की, तो यह है अवंतिका, ऑप्शन नंबर ए। सोलह महाजनपदों की सूची कहाँ उपलब्ध है, यह आपको यहाँ पे क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यह अंगुत्तर निकाय में उपलब्ध है, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? जनगणना आप सभी को पता है कि पर टेन इयर्स पे होती है, तो सबसे पहले जो यह हुई थी वह कब हुई थी, यह आपको यहाँ पे पूछ रहा है। तो 1872 ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। महासागरीय सतह का निर्माण किस प्रकार की चट्टानों से हुआ है? तो correct answer is basalt, option number B. Mahatma Buddha के क्षत्रिय कुल के कौन थे? महात्मा बुद्ध के क्षत्रिय कुल के यहाँ पे थे शाक्य, ऑप्शन नंबर ए।
निम्नलिखित में से कहाँ विधानसभा अस्तित्व में नहीं है? तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे विधानसभा की, तो यह पुदुचेरी में भी है, गोवा में भी है एंड दिल्ली में है, यानी कहाँ नहीं है तो लक्षद्वीप, ऑप्शन नंबर डी। तो इंडिया में जो है विधानसभा कितने हैं यह आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। फिर कह रहा है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत किस वर्ष प्रस्तुत किया गया? तो यह जो सिद्धांत है 1960 में प्रस्तुत किया गया, ऑप्शन नंबर बी। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? यह जो है आपको हमने देखा कि 1960 में इसका प्रतिपादन हुआ, तो किसके द्वारा हुआ? हैरी हैस के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। आर्किमिडीज किस देश के थे? आप सभी लोग को पता होगा आर्किमिडीज का सिद्धांत था, तो ये किस देश के थे? तो ग्रीस के, ऑप्शन नंबर डी। तत्वों का सबसे पहला वर्गीकरण किसने किया था? Correct answer is Dobereiner, option number D. मानव के श्वेत रक्त कणों का व्यास कितना होता है लगभग? तो about 0.007 mm, option number A. और this is the important question for your exam. ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, बट ये जो है बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, तो इसे आपको हमेशा ध्यान में रखने हैं। फिर कह रहा है तुर्की का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो करेक्ट आंसर इज कुश्ती, यानी ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। निम्नलिखित में से कौन सा एलपीजी का प्रमुख घटक है? एलपीजी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, इसका जो प्रमुख घटक है वह है butane, option number D. Antwerp कहाँ पर स्थित है? आप सभी को पता है एंटवर्प जो है हीरो के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पे हीरे के सारे चीज होते हैं। तो एंटवर्प है कहाँ पर? तो बेल्जियम, ऑप्शन नंबर डी के साथ चला गया। टेबल टेनिस किस देश का राष्ट्रीय खेल है? ऊपर हमने देखा तुर्की का राष्ट्रीय खेल है कुश्ती, तो टेबल टेनिस किस देश का राष्ट्रीय खेल होगा? तो चीन, ऑप्शन नंबर सी। इसके अलावा आपको बताना है कि चीन की राजधानी क्या है और मुद्रा क्या है, बिकॉज ये सारी चीज़ हमने आपको राजधानी और मुद्रा के वीडियो में बता दी है, तो इसके आपको पूरे नॉलेज होनी चाहिए। अगेन क्वेश्चन है, रावलपिंडी एक्सप्रेस कौन कहलाता है? Correct answer is Shoaib Akhtar the Rawalpindi express. शराब का निर्माण किस क्रिया के परिणाम स्वरूप होता है? तो शराब की निर्माण किण्वन के द्वारा होता है, ऑप्शन नंबर ए। 80% से अधिक कोशिका में पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो 80% से भी अधिक पाया जाता है जल, option number D correct answer आपका हो जाएगा यहाँ पे।
माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया की, तो प्रेजेंट होता है ईस्ट में, कवक में और हरे शैवाल में। इसकी एब्सेंस होती है जीवाणु में। ऑप्शन नंबर सी के साथ आपका चला जाएगा। अगेन जो आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, ध्वनि का तत्व किस पर निर्भर करता है? तत्व यानी पिच, ध्वनि की जो साउंड की जो पिच होती है वह किस चीज पर निर्भर करती है? करेक्ट आंसर आवृत्ति, ऑप्शन नंबर ए। आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? Your correct answer is Moseley ने, ऑप्शन नंबर डी। सपाट शीर्ष वाले समुद्री पर्वतों को किस नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर है आपका गुयाट के नाम से हम उसे जानते हैं, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी मकर रेखा से दो बार गुजरती है? तो मकर रेखा से दो बार गुजरने वाली जो नदियां हैं वो नदी है वो है लिम्पोपो, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ स्थित है? Correct answer is Ghaziabad, option number D. Bharat में रुपए का अवमूल्यन पहली बार किस वर्ष किया गया था? चार ऑप्शन है आपके पास। Your correct answer is 1949, option number A. Arya Samaj किसके विरुद्ध है? आर्य समाज जो आपको आर्य समाज के संस्थापक आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। तो अगर हम बात करते हैं यह किसके विरुद्ध है, तो यह जो है धार्मिक अनुष्ठान और मूर्ति पूजा के विरुद्ध है। Option number B is the correct answer. Amjad Ali Khan ने निम्नलिखित में से किस वाद्य से संबंधित है? तो यह जो है किस वाद्य से संबंधित है? सरोद से, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? तो चली हुई गोली में हमेशा गतिज ऊर्जा होती है, बहता हुआ पानी में भी और चलता हथौड़ा में भी, लेकिन खींचा हुआ धनुष, बिकॉज वो खींचा हुआ धनुष है तो उसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती है। Option number D is the correct answer. कौन सा संविधान संशोधन संसद में पक्ष परिवर्तन के करने में निषिद्ध करता है? तो पक्ष परिवर्तन की जहां पे बात आती है कि संसद में जो पक्ष परिवर्तन किया जाता है वह जो है बावनवां संविधान संशोधन जो है इस चीज को निषिद्ध करता है, ऑप्शन नंबर सी। हॉकी की अंतर्राष्ट्रीय संस्था क्या है?
Your correct answer is I H F, option number D. इसके फुल फॉर्म क्या होंगे वह भी आपको हमें यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने होंगे। फिर कह रहा है 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित होंगे? तो हमने इसके लिए आपको अलग से वीडियो बना कर रखा है कि कौन सा खेल जो है वो कहाँ आयोजित होगा, तो वो आप हमारे चैनल के वीडियो लिस्ट में देख सकते हो। ये हमने आपको हाल ही फिलहाल में अपलोड किया था कि ओलंपिक खेल कहाँ होगा 2020 में, और भी सारे जो खेल होने वाले थे वो सारे चीज़ यहाँ पे कि फीफा विश्व कप कहाँ होगा, ये सारे चीज़। तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप हमारे वीडियो लिस्ट में जाकर एक बार उस वीडियो को भी ज़रूर देखो। इसी कारण मैं आपको बोलती हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब रखो और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर प्रेस कर लो, ताकि एग्जाम से रिलेटेड जो भी आपकी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मिल बन सके वो सारे मैं आपको मॉर्निंग शिफ्ट में करंट अफेयर्स करंट अफेयर्स में जो भी आपके ये सारे जो हैं, उसके बाद कौन से देश में कौन से राज्य में कौन से मुख्यमंत्री है, गवर्नर है, वो आपको मॉर्निंग के शिफ्ट में मिलती है। तो आप मॉर्निंग वाले सारे वीडियोस देख जाओ, बिकॉज वहाँ से तो आपकी एग्जाम में क्वेश्चंस आएँगे ही कि किस चीज़ के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, सीईओ कौन है। तो चलिए देखते हैं इस चीज़ को। तो यह जो ओलंपिक खेल आयोजित होगा वो टोक्यो जापान में होगा, ऑप्शन नंबर डी। फिर कह रहा है समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? तो sodium chloride NaCl option number A के साथ चला जाएगा आपका यहाँ पे। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू गई की गई है? इंटरनेशनल सिस्टम मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? तो करेक्ट आंसर इज 1971, ऑप्शन नंबर बी। प्लांक के अचर में किसका आयाम होता है? तो कोणीय गति का होता है, ऑप्शन नंबर सी के साथ चला गया। फिर कह रहा है कैगा में क्या होता है? योर करेक्ट आंसर इज नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन होता है, ऑप्शन नंबर बी। विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? तो इसकी सफाई में जो है पराश्रव्य तरंग की उपयोग की जाती है, ऑप्शन नंबर ए। जायद मौसम में उगाई जाने वाली फसल कौन सी है? तो तरबूज, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो पंचायती राज प्रणाली का जिक्र जो है नीति निर्देशक सिद्धांत में है, ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। और यह जो है नीति निर्देशक सिद्धांत की अगर यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो यह किस भाग में आता है? तो भाग वन में आपका क्या आता है? भाग वन में आता है भारत एवं उसके राज्य जो है संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, भाग एक में अनुच्छेद एक से चार। फिर आपकी आती है भाग दो में नागरिकता, जो कि आपकी चलती है पाँच से लेके ग्यारह तक। फिर बारह से पैंतीस पैंतीस आपका मौलिक अधिकार के लिए होता है, जो कि भाग तीन में आता है। उसके बाद भाग चार में आपका नीति निर्देशक सिद्धांत आता है, जो कि आपका छत्तीस से लेके इक्यावन तक चलता है। और इक्यावन ए में बात की जाती है किसकी, तो मौलिक कर्तव्यों की। अगर आपसे पूछे कि मौलिक कर्तव्य कितने हैं, तो मौलिक कर्तव्य कुल ग्यारह हैं, पहले दस थे। मौलिक अधिकार पूछे तो पहले छह थे, अब पाँच है। तो ये सारी चीज़ की आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। फिर आपका क्वेश्चन है यहाँ पे, वेगनर के अनुसार पेंजिया का विखंडन किस युग में प्रारंभ हुआ? तो your correct answer is Carboniferous, option number C. दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग कितनी होती है? तो 111 किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी के साथ चला गया। सोनार अधिकांशतः किस चीज के, किसके प्रयोग में लाया जाता है? कौन जो है सोनार का प्रयोग करते हैं? तो नौ संचालक इसका प्रयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर डी के साथ चला गया। खरीफ फसल कौन सी नहीं है? तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो खरीफ फसल है कपास, मूंगफली और मक्का। कौन सी नहीं है? तो सरसों, correct answer option number D. Jim Corbett national park कहाँ स्थित है? Your correct answer is Uttarakhand, option number A. सबसे भारी धातु, यहाँ पे आपका सबसे भारी धातु होता है ओस्मियम, ऑप्शन नंबर डी। और यह जो एग्जाम में बहुत ही ज्यादा बार रिपीट हुए यह क्वेश्चन, तो this is very important question. भ्रूण किसमें मिलता है? फल में, पर्ण में, बीज में या कली में? तो यह जो है बीजों में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। किस ग्रह के चारों ओर अस्पष्ट वलय है? तो शनि ग्रह के चारों ओर है, आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ चला गया। किस क्षेत्र के चारागाह को वेल्ड कहा जाता है? Your correct answer is South Africa, दक्षिण अफ्रीका के चारागाह को हम वेल्ड कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी। 31 मई को हम किस रूप में मनाते हैं? तो यह मनाया जाता है एंटी टोबैको डे के रूप में, ऑप्शन नंबर डी। दिवस के लिए हमने आपको अलग से वीडियो बना के रखा है, अगर आप वो सारे वीडियोस देखे होगा, देखा होगा आपने तो आपको इस क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा, और अगर नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए, बिकॉज यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर कह रहा है निम्नलिखित राजवंशों में से किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? तो चेर का उल्लेख जो है संगम साहित्य में हुआ, चोल का भी और पांड्य का भी, यानी किसका नहीं हुआ तो कदम का, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला गया। सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका है माइकोप्लाज्मा, ऑप्शन नंबर ए। एक व्यक्ति राष्ट्रपति के पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचन हो सकता है? तो राष्ट्रपति के पद के लिए जो है इसकी कोई सीमा नहीं रखी गई है कि वह कितनी बार निर्वाचन हो सकता है, ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका जो निर्माण है शाहजहां ने करवाया था, ऑप्शन नंबर डी।
आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? योर करेक्ट आंसर इज संवहन, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित द्रवों में से कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो पारा मरकरी, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला गया। यह जो है ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक होता है। यहूदियों का पूजा स्थल क्या कहलाता है? तो सीनागाग कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी। रॉकेट को चलाने में प्रयुक्त ईंधन क्या कहलाते हैं? तो रॉकेट में जो ईंधन की यूज होती है उसे हम कहते हैं प्रणोदक, ऑप्शन नंबर सी। जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव क्या होता है? तो डिटर्जेंट जलाने डालने से पृष्ठ तनाव घटता है, ऑप्शन नंबर बी। साधारण बातचीत की ध्वनि की तीव्रता कितनी होती है? तो 30 to 40 decibel, option number B. Cusec से हम क्या मापते हैं? तो जल का बहाव को मापा जाता है क्यूसेक से, ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। किसी राज्य विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? तो न्यूनतम हो सकती है 60, ऑप्शन नंबर सी। मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो असली नाम था Arjumand Bano Begum, option number A के साथ चला गया। इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसकी क्या होती है? तो यह जो है उसकी द्रव्यमान की होती है, ऑप्शन नंबर बी। कनाडा के मध्य अक्षांशीय घास के मैदान क्या कहलाते हैं? तो कनाडा में जो घास के मैदान होते हैं अक्षांशीय, उसे हम कहते हैं प्रेयरी, ऑप्शन नंबर ए। उपनिषद काल के राजा अश्वपति कहाँ के शासक थे? तो राजा अश्वपति, यहाँ से एक क्वेश्चन बन गया कि यह कौन से काल के थे? तो उपनिषद काल के थे। और यह जो है केकई के केकई के शासक थे, आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ चला गया। मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक का लेखक कौन था? तो विशाख दत्त था, ऑप्शन नंबर ए। अगेन आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, इतिहास के पिता की पदवी सही अर्थों में निम्न में से किससे संबंधित है? तो यह जो है सही अर्थों में संबंधित रखता है हीरोडोटस से, ऑप्शन नंबर ए। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी की भूमिका निभाई? तो खड़ी बोली के विकास में, ऑप्शन नंबर सी के साथ चला गया। ज्वालामुखी की सक्रियता सबसे अधिक कहाँ पाई जाती है? तो यह जो है जापान में पाई जाती है। अगर हम पूछे कि संसार का सबसे ज़्यादा जो सक्रिय ज्वालामुखी है वह कौन सा है, यह पाई जाती है जापान में। सब सक्रिय ज्वालामुखी की सक्रियता जो है वो जापान में होती है, बट सबसे ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है यह भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो किलायु ऑप्शन नंबर सी के साथ चला गया।
ध्वनि का तत्व किस पर निर्भर करता है? तो यह जो है आवृत्ति पर निर्भर करता है, फ्रीक्वेंसी पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर ए, ये क्वेश्चन शायद आपका रिपीट हो गया यहाँ पे। अगेन क्वेश्चन आपका यहाँ पे कह रहा है कि कंप्यूटरों के आविष्कार में निम्नलिखित में से कौन संबंध रखते हैं? तो बैबेज, ऑप्शन नंबर डी के साथ चार्ल्स बैबेज। अगेन आपका क्वेश्चन है यहाँ पे आज का आखिरी क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत निर्माण का अंग नहीं है? तो ग्रामीण आवास भी है, ग्रामीण विद्युतीकरण भी है, ग्रामीण टेलीफोन भी है, यानी कौन सा नहीं है? तो कृषि आधारित उद्योग, ऑप्शन नंबर सी। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा ये आप हमें लाइक, कमेंट और शेयर करके ज़रूर बताना। Then bye and thanks for watching this video.